सरदियों में मूली खाने के हैं हजारों फ़ायदे। मूली एक जड़ वाली सब्जी है जिसमें कई औषधीय गुण होते हैं। इसकी उच्च पोषण सामग्री के कारण इसका सेवन कच्चा, पकाकर या अचार के रूप में किया जा सकता है। यह भारत में सर्दियों के दौरान सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली सब्जियों में से एक है। मूली के पत्ते vitamin C, vitamin B six, magnesium, phosphorus, iron और कैल्शियम से भरपूर होते हैं। ये हड्डियों के निर्माण में मदद करते हैं क्योंकि ये कैल्शियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ सर्दियों में मूली खाने के 10 बड़े फ़ायदों के बारे में। वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में भी, किन किन लोगों को मूली नहीं खाना चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे। और फ्रेंड्स, इसमें कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसको कब खाना चाहिए, कितना खाना चाहिए, तो फ्रेंड्स पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए जिससे कि ये जानकारी आगे तक पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। मूली वज़न घटाने में मदद कर सकती है क्योंकि इसमें कैलोरी कम होती है। यह पाचन में सुधार करने में मदद करती है। फाइबर की उपस्थिति के कारण शरीर के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है। यह अपने एंटीऑक्सीडेंट गुण के कारण डायबिटीज़ में सुधार करने में मदद करता है। भोजन से पहले मूली के रस का सेवन इसके मूत्रवर्धक गुण के कारण मूत्र पथ के संक्रमण जैसे मूत्र रोगों के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। फ्रेंड्स, चलिए आइए अब बात कर लेते हैं सर्दियों में मूली खाने के 10 बड़े फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, कैंसर के खतरे को कम करता है। मूली खाने के फ़ायदों में उसका कैंसर विरोधी होना पहले नंबर पर आता है। मूली में उच्च स्तर के फाइटोकेमिकल्स और एंथोसाइनिन होते हैं। ये अपने कैंसररोधी गुणों के कारण जाने जाते हैं। इसके अलावा मूली में विटामिन सी एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स के रूप में कार्य करता है और कुछ कैंसर से जुड़े जोखिमों को कम करने में मदद करता है। नंबर टू, बीपी को करता है कंट्रोल। मूली में मौजूद पोटेशियम इसे एंटी हाइपरटेंसिव गुण देता है, जो इसे हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में सक्षम बनाता है। शरीर में सोडियम पोटेशियम संतुलन को नियंत्रित करने के लिए पोटेशियम शरीर के लिए आवश्यक है। बीपी को सामान्य बनाए रखने के लिए यह ज़रूरी है। थ्री, डायबिटीज़ के लिए आवश्यक पोषण। मूली में फाइबर अधिक मात्रा में होता है। यह गुण इसे डायबिटीज़ रोगियों के लिए आदर्श भोजन बनाते हैं। मूली में कार्ब्स की मात्रा भी कम होती है। लगभग आधे कप मूली की एक सर्विंग में केवल दो ग्राम कार्ब्स होते हैं। मूली में पाए जाने वाला एक अन्य डायबिटीज़ विरोधी गुण है जिसमें मौजूद उच्च जल यह शरीर को हाइड्रेट रखता है, जो डायबिटीज़ रोगियों के लिए बहुत ज़रूरी है।
नंबर फोर, खांसी और सर्दी को करता है दूर। मूली के एंटी कंजेस्टिव गुण ठंडे वायरस के संक्रमण के कारण गले में बनने वाले भारी बलगम को पतला करने, साफ करने में मदद करते हैं। इसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है, एक एंटीऑक्सीडेंट और प्रतिरक्षा बूस्टर। मूली सर्दी और खांसी पैदा करने वाले संक्रमणों को दूर रखता है, जिससे यह अस्थमा के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद होती है। फाइव, लीवर को डिटॉक्स करता है। नियमित रूप से मूली खाने से लीवर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद मिलती है। यह खून में बिलीरुबिन की मात्रा को नियंत्रित करता है और शरीर के अंदर ऑक्सीजन की आपूर्ति को बढ़ाता है, जिससे पीलिया का खतरा कम होता है। नंबर सिक्स, कब्ज दूर करता है। मूली में फाइबर की मात्रा अधिक होती है। यह आपके पाचन तंत्र को बेहतर बनाने और आपके कॉलन को साफ करने, कब्ज से बचने में मदद करता है। इसके अतिरिक्त यह पाचन रस और पित्त के स्राव को सुविधाजनक बनाने में मदद करता है, जिससे पाचन तंत्र के कार्य में सुधार होता है। सेवन, वजन घटाने में सहायक। मूली में कैलोरी बहुत कम होती है। इसमें मौजूद फाइबर तृप्ति को बढ़ाता है। प्रति आधा कप सेवन में बमुश्किल दो ग्राम के साथ यह वजन घटाने वाला बेहतरीन भोजन बन जाता है। नंबर एट, त्वचा को स्वस्थ रखता है। नियमित रूप से मूली का सेवन करने से मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से बचाव होता है, क्योंकि इसमें उच्च स्तर का विटामिन सी, फ्लेवोनाइड और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसे खाया जा सकता है। त्वचा की आपूर्ति बनाए रखने के लिए, प्राकृतिक रूप से चमकदार लुक देने के लिए त्वचा पर लगाया भी जा सकता है। नंबर नाइन, किडनी के स्वास्थ्य में सुधार करता है। मूली एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक है। मूली का यही गुण उसे किडनी के स्वास्थ्य में सुधार के लिए बेहद फायदेमंद बनाता है। वे प्राकृतिक क्लींजर के रूप में कार्य करके शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। नंबर टेन, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। Mooli calcium, vitamin C, riboflavin, thiamine, vitamin B six, folate, potassium, iron और मैंगनीज सहित विटामिन और खनिज से भरपूर होती है। यह एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। यह पाचन सुधार करने वाले फाइबर से भरपूर है, जो एक स्वस्थ आंत बायोम को सक्षम बनाता है, जहां मित्रवत बैक्टीरिया पनप सकते हैं। ये सभी गुण इसे एक बहुत मजबूत इम्यूनिटी बूस्टर बनाता है। अब बात कर लेते हैं मूली खाने का सही समय क्या है। रात के खाने में भी मूली का सेवन नहीं करना चाहिए। अक्सर लोग मूली को खाने के सलाद के तौर पर खाते हैं, लेकिन आपको पकी सब्जियों के साथ सलाद में कच्ची सब्जियां नहीं खानी चाहिए। ऐसा करने से आपके पाचन तंत्र पर दबाव पड़ता है, इसलिए मूली को सुबह नाश्ते के बाद या दोपहर खाने के पहले खाना चाहिए। मूली को कभी भी खाली पेट नहीं खाना चाहिए। अगर आपको एसिडिटी या ब्लॉटिंग की समस्या है तो सुबह खाली पेट मूली खाना चाहिए।
मूली को धूप में आराम से बैठकर खाना चाहिए। मूली को पचने में दो घंटे से ज़्यादा समय लगता है। मूली को दूध के साथ नहीं खाना चाहिए। मूली और मछली का सेवन एक साथ हानिकारक होता है। एक दिन में कितनी मूली खानी चाहिए? रोज़ाना मूली की एक सर्विंग यानी कि आधा कप खाना सबसे सुरक्षित माना जाता है। मूली को कच्चा या पकाकर खाया जा सकता है। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं मूली किन लोगों को नहीं खानी चाहिए। जिन लोगों को गैस या पेट फूलने की समस्या है, मूली में फाइबर की मात्रा अधिक होती है तो जिससे पेट फूलने और गैस की समस्या हो सकती है। जिन लोगों को थायराइड की समस्या है, मूली में थायोसाइनाइड नामक कंपाउंड होता है जो थायराइड ग्लैंड के लिए नुकसानदायक हो सकता है। जिन लोगों को किडनी की समस्या है, मूली में यूरिक एसिड की मात्रा ज़्यादा होती है जो किडनी की समस्या वाले लोगों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर कम रहता है, मूली के ज़्यादा सेवन से ब्लड प्रेशर कम हो सकता है। जिन लोगों के शरीर में आयरन की मात्रा ठीक है, मूली में आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है जिससे शरीर में आयरन की अधिकता हो सकती है। जिन लोगों को पित्त की पथरी है, मूली की पित्त के प्रभाव को बढ़ाती है जिससे दर्द का खतरा बढ़ जाता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को मूली का सेवन करने से बचना चाहिए। अगर आप मूली का अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो इससे आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान भी हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मूली के अधिक सेवन से आपके शरीर में पानी की कमी हो सकती है। इसे खाने से आपको बार-बार पेशाब आने की समस्या हो सकती है, जिससे शरीर में पानी की कमी हो जाती है। ज़्यादा मूली खाने से आप डिहाइड्रेशन के शिकार हो सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.